दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Malhotra bhai में। अगर आपको crime story सुनना पसंद है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। शहर के बहुचर्चित Rachna शुक्ला हत्याकांड में करीब पांच साल बाद पुलिस ने एक और फरार आरोपित साजिद उर्फ लल्लन को गिरफ्तार किया है। हाईकोर्ट के आदेश पर उसे एसटीएफ ने पकड़ने में सफलता हासिल की है। उसे सिविल लाइंस में गिरफ्तार कर पुलिस ने फॉर्च्यूनर गाड़ी भी बरामद की। अप्रैल 2016 की शाम बेरहमी से मार दी गई थी। Rachna दारागंज इलाके में बेणी माधव मंदिर के पास एक गली में रहने वाली 22 साल की Rachna शुक्ला के घर वाले उस घटना को याद कर आज भी दुखी हो जाते हैं। 16 अप्रैल 2016 को Rachna रहस्यमय हालात में गायब हो गई थी। परिवार के लोगों ने काफी खोजबीन की, लेकिन Rachna के बारे में कुछ पता नहीं चल सका था। फिर Rachna की मां उमा ने दारागंज थाने जाकर शिकायत की और बख्शी खुर्द मोहल्ले के Salman के खिलाफ केस दर्ज कराया था। पुलिस ने जांच में लापरवाही बरती और लंबे समय तक हत्याकांड को फाइलों में दफन किए रखा। मां उमा का आरोप था कि उन्हें Rachna के लापता होने के बाद खबरों से पता चला था कि प्रतापगढ़ के हथिगवां में किसी युवती की लाश मिली थी, लेकिन Rachna के भाई भोला ने थाने जाकर इस बारे में कहा तो उसे भगा दिया गया। चार साल बाद हो सका था कत्ल का राजफाश। Rachna के कत्ल का राजफाश करीब चार साल बाद पिछले साल जनवरी में हो सका था। हाईकोर्ट की सख्ती के बाद सक्रिय एसटीएफ और पुलिस ने संदिग्ध लोगों की गिरफ्तारी की। हत्याकांड में उसी Salman का हाथ था जिस पर शुरू से Rachna की मां उमा आरोप लगा रही थीं। एसटीएफ ने Salman और उसके मामा शरीफ समेत चार लोगों को पकड़ा था। Salman ने कबूला कि Rachna के साथ उसका करीब साल भर से रिश्ता था। Rachna को उसने स्कूटी खरीद कर दी थी, मगर Salman ने उसका रजिस्ट्रेशन अपने नाम पर करा रखा था। Rachna चाहती थी कि स्कूटी उसके नाम कर दे। इसी मसले पर उनके बीच खटास आती गई। Rachna मिलने जुलने से मना करने लगी तो बौखलाए Salman ने उसके कत्ल की साजिश रच डाली। इसके बाद 16 अप्रैल को Salman ने दोस्त लकी के साथ मिलकर Rachna को अपने मकान के बेसमेंट में मारा और शव को गाड़ी में रखकर प्रतापगढ़ ले जाने के बाद पेट्रोल डालकर जला दिया था। चार साल बाद Salman समेत चार लोगों की गिरफ्तारी के बाद पुलिस को हत्याकांड में साजिद उर्फ लल्लन की तलाश थी, जिसे शुक्रवार को एसटीएफ ने सिविल लाइंस इलाके में गिरफ्तार कर लिया। एसटीएफ ने एक फॉर्च्यूनर गाड़ी भी बरामद की है। लल्लन से पूछताछ की जा रही है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज के साल 2016 के चर्चित Rachna शुक्ला हत्याकांड मामले में पुलिस ने मुख्य आरोपी के पिता को गिरफ्तार कर लिया है। इसके साथ ही हत्याकांड में प्रयुक्त फॉर्च्यूनर कार बरामद कर ली है। पुलिस के मुताबिक हत्याकांड में जिस कार को प्रयुक्त में लाया गया था वह आरोपी के पिता के नाम registered है।
बता दें, साल 2016 में आशिक ने दोस्तों के साथ मिलकर रचना की गला रेत कर हत्या कर दी थी। फिर मामा की मदद से डेड बॉडी को ठिकाने लगाया था। हाईकोर्ट की फटकार के बाद एसटीएफ ने कार्रवाई कर मुख्य आरोपी व उसके दो दोस्तों व मामा को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। हत्याकांड में प्रयुक्त कार बरामद, मुख्य आरोपी के पिता गिरफ्तार, मामला दारागंज कोतवाली क्षेत्र स्थित का है। घर से करीब पांच साल पहले गायब हुई रचना शुक्ला हत्याकांड में प्रयुक्त की गई फॉर्च्यूनर कार बरामद कर ली गई है। साथ ही कार के मालिक व मुख्य आरोपी सलमान के पिता साजिद अली उर्फ लल्लन को सिविल लाइन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पूछताछ जारी है। CO civil lines Sudhir Kumar ने बताया कि रचना शुक्ला हत्याकांड के मुख्य आरोपी सलमान ने हत्या के बाद डेड बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए जिस फॉर्च्यूनर कार का प्रयोग किया था, वह उसके पिता साजिद और लल्लन के नाम रजिस्टर्ड थी, इसलिए वह भी इस प्रकरण में आरोपी था। दूसरी तरफ विवाद की मुख्य वजह रही रचना की स्कूटी अभी तक बरामद नहीं हुई है। साजिद उर्फ लल्लन से पूछताछ चल रही है। बता दें, करीब पांच साल पहले 16 अप्रैल 2016 को दारागंज के वेणी माधव मंदिर गली में रहने वाली रचना शुक्ला 24 गायब हो गई थी। उस वक्त उसकी मां उमा शुक्ला की तहरीर पर दारागंज कोतवाली में मुकदमा अपराध संख्या एक सौ छियानवे दो हज़ार सोलह व धारा तीन सौ तीन सौ छह आईपीसी के तहत दर्ज हुआ था। उसकी मां उमा शुक्ला ने सलमान पुत्र साजिद अली उर्फ लल्लन निवासी बक्सी खुर्द दारागंज को नामजद किया था। कुछ अज्ञात के खिलाफ भी रिपोर्ट दर्ज कराई थी। दारागंज पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर उसे रद्दी की टोकरी में डाल दी। उधर बेटी की तलाश में परेशान उमा शुक्ला ने साल 2020 में इलाहाबाद हाईकोर्ट में रिट दायर कर दी। हाईकोर्ट के संज्ञान लेते ही पुलिस अफसरों की बोलती बंद हो गई। आनन फानन में केस रीओपन हो गया और जांच शुरू हो गई। प्रकरण के मुख्य आरोपी सलमान और उसके दोस्त लकी पंडा उर्फ लकी निवासी मीरागली दारागंज को दारागंज कोतवाली के नाग वासुकी मंदिर के पास से पुलिस ने 4 फरवरी 2020 को गिरफ्तार कर मामले का खुलासा किया। स्कूटी को लेकर हुआ विवाद तो रचना ने बना ली थी दूरी पुलिस के अनुसार। पूछताछ में सलमान ने बताया कि रचना से उसके संबंध साल 2015 से थे। 2016 में उसने रचना को एक स्कूटी खरीद कर दी थी। रचना चाहती थी कि स्कूटी का रजिस्ट्रेशन उसके नाम से करवा दिया जाए, जबकि सलमान ने रजिस्ट्रेशन अपने नाम करा रखा था। इस विवाद के चलते सलमान से रचना दूर हो गई। जुदाई के बाद आरोपी सलमान ने रचना की हत्या का मन बना लिया। घर के बेसमेंट में दोस्तों संग रेता गला, मामा की फॉर्च्यूनर से डेड बॉडी लगाई ठिकाने दोस्त लकी से अपनी मंशा बताते हुए सलमान ने रचना को 16 अप्रैल 2016 को बुलाया। सलमान रचना को लेकर अपने घर के बेसमेंट में बने कमरे में ले गया। बेसमेंट में लकी और दोस्त अंजफ पहले से मौजूद थे।
दोनों को देख रचना डर गई और भागने लगी। तभी तीनों ने मिलकर उसका गला रेत कर हत्या कर दी। इसके बाद सलमान ने यह जानकारी मामा शरीफ को दी। शरीफ फॉर्च्यूनर गाड़ी लेकर पहुंचा। रचना की बॉडी को लेकर गंगा पार के नवाबगंज एरिया जा पहुंचे। वहां बोरे में भरकर डेड बॉडी फेंक दी। बाद में लकी और सलमान पेट्रोल लेकर बाइक से फिर से डेड बॉडी के पास गए और शिनाख्त मिटाने के लिए उसे जला दिया। एसटीएफ ने उस वक्त सलमान, लकी पंडा, मोहम्मद शरीफ और अंजफ को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया।
दारागंज थाना क्षेत्र, दारागंज पुलिस स्टेशन एरिया के वेणी माधव मंदिर, वेनी माधव टेम्पल के बगल गली में रहने वाली रचना शुक्ला संदिग्ध परिस्थितियों में पांच वर्ष पहले 16 अप्रैल को गायब हो गई थी। मां उमा की तहरीर पर सलमान, ममेरे भाई हजफ, मामा शरीफ दोस्त लकी पांडा को पुलिस ने आरोपी मानते हुए गिरफ्तार किया था। एसटीएफ ने इन लोगों से कड़ी ढाई से पूछताछ की तो पता लगा कि सलमान रचना को बख्शी खुर्द इलाके के एक बेसमेंट में ले गया, जहां हजफ और लकी पांडा पहले से मौजूद थे। इन लोगों ने रचना के हाथ पांव बांध दिए और फिर चाकू से गर्दन रेत कर हत्या कर दी। हत्या करने के बाद मामा शरीफ को इन लोगों ने बुलाया, जिसने कार द्वारा शव को ठिकाने लगाने का काम किया। प्रतापगढ़ में मिली थी लाश। मां उमा और भाई भोला ने सलमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था। कुछ दिन बाद प्रतापगढ़ के हथिगवा में लाश मिली थी। इस पूरी घटनाक्रम का मुख्य आरोपी पांच वर्ष से पुलिस की गिरफ्त से दूर था। सिविल लाइन पुलिस ने आरोपी सलमान के पिता साजिद उर्फ लल्लन को गिरफ्तार किया है। आरोपी के पास से एक लाइसेंसी पिस्टल, बत्तीस बोर, चार जिंदा कारतूस, एक मोबाइल फोन और एक घड़ी बरामद की गई है। शहर के दारागंज मोहल्ले में रचना शुक्ला की हत्या के चार साल बाद हाईकोर्ट की सख्ती पर एसटीएफ ने कत्ल का राजफाश किया, वरना पुलिस ने कातिलों को बचा ही लिया था। रचना की मां उमा शुक्ला ने मीडिया के सामने आकर पुलिस की पोल पट्टी खोल दी। आरोप लगाया कि कातिलों के दबाव पर दुष्कर्म का फर्जी मुकदमा लिखकर उनके बेटे को जेल भेज दिया था। उनकी दूसरी बेटी को भी घर में पीटा गया और धमकी दी गई थी। दो मुकदमा दर्ज होने के बाद भी पुलिस ने आरोपित सलमान को गिरफ्तार नहीं किया था। रचना 2016 में लापता हुई, कर दी गई हत्या। बेणी माधव मंदिर के पास गली में रहने वाली 22 वर्षीय रचना शुक्ला 16 अप्रैल 2016 को लापता हो गई थी। मामले में बख्शी खुर्द मोहल्ले के सलमान पर मुकदमा दर्ज हुआ था। रचना की मां उमा के मुताबिक रचना के लापता होने के बाद अखबारों से पता चला था कि प्रतापगढ़ के हथिगवा में किसी लड़की की लाश मिली है। रचना के भाई भोला शुक्ला ने थाने जाकर वह खबर दिखाई तो उसे पुलिस ने डांट कर भगा दिया था। अब चार साल बाद एसटीएफ ने उसी लाश को रचना का बताकर सलमान, उसके मामा शरीफ समेत चार लोगों को गिरफ्तार किया है।
उनकी बेटी की हत्या के आरोपितों से साठगांठ कर पुलिस ने वर्ष 2018 में सामूहिक दुष्कर्म और पाक्सो का मुकदमा लिखकर उनके पुत्र को जेल भेज दिया था। पुत्री निशा अधिकारियों के पास न्याय के लिए जाने लगी तो पिछले साल 27 जुलाई को सलमान अपने दोस्त कवि यादव समेत कई अन्य के साथ घर में घुसकर निशा को तमंचा सटाकर धमकाया कि बहन के अपहरण का मुकदमा वापस ले लो, वरना जान से मार दिया जाएगा। रचना की मां ने कहा, दाएशी पुलिस वालों पर हो सख्त कार्रवाई। रचना की हत्या के चार साल बाद भी परिवार के लोग गम में डूबे हैं। मां उमा ने कहा कि चार साल तक इस हत्याकांड को दबाए रखने के दोषी पुलिस वालों पर सख्त कार्रवाई हो। हत्या में शामिल सलमान के परिवार के बाकी लोग भी पकड़े जाएं, तब रचना की आत्मा को शांति मिल सकेगी।
हत्याकांड में प्रयुक्त कार बरामद, मुख्य आरोपी के पिता गिरफ्तार। मामला दारागंज कोतवाली क्षेत्र स्थित का है। घर से करीब पांच साल पहले गायब हुई रचना शुक्ला हत्याकांड में प्रयुक्त की गई फॉर्च्यूनर कार बरामद कर ली गई है। साथ ही कार के मालिक व मुख्य आरोपी सलमान के पिता साजिद अली उर्फ लल्लन को सिविल लाइन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पूछताछ जारी है। CO civil lines Sudhir Kumar ने बताया कि रचना शुक्ला हत्याकांड के मुख्य आरोपी सलमान ने हत्या के बाद डेड बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए जिस फॉर्च्यूनर कार का प्रयोग किया था, वह उसके पिता साजिद और लल्लन के नाम रजिस्टर्ड थी, इसलिए वह भी इस प्रकरण में आरोपी था। दूसरी तरफ विवाद की मुख्य वजह रही रचना की स्कूटी अभी तक बरामद नहीं हुई है। साजिद उर्फ लल्लन से पूछताछ चल रही है। बता दें, करीब पांच साल पहले 16 अप्रैल 2016 को दारागंज के वेणी माधव मंदिर गली में रहने वाली रचना शुक्ला 24 गायब हो गई थी। उस वक्त उसकी मां उमा शुक्ला की तहरीर पर दारागंज कोतवाली में मुकदमा अपराध संख्या एक सौ छियानवे दो हज़ार सोलह व धारा तीन सौ तीन सौ छह आईपीसी के तहत दर्ज हुआ था। उसकी मां उमा शुक्ला ने सलमान पुत्र साजिद अली उर्फ लल्लन निवासी बक्सी खुर्द दारागंज को नामजद किया था। कुछ अज्ञात के खिलाफ भी रिपोर्ट दर्ज कराई थी। दारागंज पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर उसे रद्दी की टोकरी में डाल दी। उधर बेटी की तलाश में परेशान उमा शुक्ला ने साल 2020 में इलाहाबाद हाईकोर्ट में रिट दायर कर दी। हाईकोर्ट के संज्ञान लेते ही पुलिस अफसरों की बोलती बंद हो गई। आनन फानन में केस रीओपन हो गया और जांच शुरू हो गई। प्रकरण के मुख्य आरोपी सलमान और उसके दोस्त लकी पंडा उर्फ लकी निवासी मीरागली दारागंज को दारागंज कोतवाली के नाग वासुकी मंदिर के पास से पुलिस ने 4 फरवरी 2020 को गिरफ्तार कर मामले का खुलासा किया। स्कूटी को लेकर हुआ विवाद तो रचना ने बना ली थी दूरी। पुलिस के अनुसार पूछताछ में सलमान ने बताया कि रचना से उसके संबंध साल 2015 से थे।
2016 में उसने रचना को एक स्कूटी खरीद कर दी थी। रचना चाहती थी कि स्कूटी का रजिस्ट्रेशन उसके नाम से करवा दिया जाए, जबकि सलमान ने रजिस्ट्रेशन अपने नाम करा रखा था। इस विवाद के चलते सलमान से रचना दूर हो गई। जुदाई के बाद आरोपी सलमान ने रचना की हत्या का मन बना लिया। घर के बेसमेंट में दोस्तों संग रेता गला, मामा की फॉर्च्यूनर से डेड बॉडी लगाई ठिकाने दोस्त लकी से अपनी मंशा बताते हुए सलमान ने रचना को 16 अप्रैल 2016 को बुलाया। सलमान रचना को लेकर अपने घर के बेसमेंट में बने कमरे में ले गया। बेसमेंट में लकी और दोस्त अंजफ पहले से मौजूद थे। दोनों को देख रचना डर गई और भागने लगी। तभी तीनों ने मिलकर उसका गला रेत कर हत्या कर दी। इसके बाद सलमान ने यह जानकारी मामा शरीफ को दी। शरीफ फॉर्च्यूनर गाड़ी लेकर पहुंचा। रचना की बॉडी को लेकर गंगा पार के नवाबगंज एरिया जा पहुंचे। वहां बोरे में भरकर डेड बॉडी फेंक दी। बाद में लकी और सलमान पेट्रोल लेकर बाइक से फिर से डेड बॉडी के पास गए और शिनाख्त मिटाने के लिए उसे जला दिया। एसटीएफ ने उस वक्त सलमान, लकी पंडा, मोहम्मद शरीफ और अंजफ को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था।
दारागंज थाना क्षेत्र, दारागंज पुलिस स्टेशन एरिया के वेणी माधव मंदिर, वेनी माधव टेम्पल के बगल गली में रहने वाली रचना शुक्ला संदिग्ध परिस्थितियों में पांच वर्ष पहले 16 अप्रैल को गायब हो गई थी। मां उमा की तहरीर पर सलमान, ममेरे भाई हजफ, मामा शरीफ दोस्त लकी पांडा को पुलिस ने आरोपी मानते हुए गिरफ्तार किया था। एसटीएफ ने इन लोगों से कड़ी ढाई से पूछताछ की तो पता लगा कि सलमान रचना को बख्शी खुर्द इलाके के एक बेसमेंट में ले गया, जहां हजफ और लकी पांडा पहले से मौजूद थे। इन लोगों ने रचना के हाथ पांव बांध दिए और फिर चाकू से गर्दन रेत कर हत्या कर दी। हत्या करने के बाद मामा शरीफ को इन लोगों ने बुलाया, जिसने कार द्वारा शव को ठिकाने लगाने का काम किया। प्रतापगढ़ में मिली थी लाश। मां उमा और भाई भोला ने सलमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था। कुछ दिन बाद प्रतापगढ़ के हथिगवा में लाश मिली थी। इस पूरी घटनाक्रम का मुख्य आरोपी पांच वर्ष से पुलिस की गिरफ्त से दूर था। सिविल लाइन पुलिस ने आरोपी सलमान के पिता साजिद उर्फ लल्लन को गिरफ्तार किया है। आरोपी के पास से एक लाइसेंसी पिस्टल, बत्तीस बोर, चार जिंदा कारतूस, एक मोबाइल फोन और एक घड़ी बरामद की गई है। शहर के दारागंज मोहल्ले में रचना शुक्ला की हत्या के चार साल बाद हाईकोर्ट की सख्ती पर एसटीएफ ने कत्ल का राजफाश किया, वरना पुलिस ने कातिलों को बचा ही लिया था। रचना की मां उमा शुक्ला ने मीडिया के सामने आकर पुलिस की पोल पट्टी खोल दी। आरोप लगाया कि कातिलों के दबाव पर दुष्कर्म का फर्जी मुकदमा लिखकर उनके बेटे को जेल भेज दिया था। उनकी दूसरी बेटी को भी घर में पीटा गया और धमकी दी गई थी।
दो मुकदमा दर्ज होने के बाद भी पुलिस ने आरोपित सलमान को गिरफ्तार नहीं किया था। रचना 2016 में लापता हुई, कर दी गई हत्या बेणी माधव मंदिर के पास गली में रहने वाली 22 वर्षीय रचना शुक्ला 16 अप्रैल 2016 को लापता हो गई थी। मामले में बख्शी खुर्द मोहल्ले के सलमान पर मुकदमा दर्ज हुआ था। रचना की मां उमा के मुताबिक रचना के लापता होने के बाद अखबारों से पता चला था कि प्रतापगढ़ के हथिगवा में किसी लड़की की लाश मिली है। रचना के भाई भोला शुक्ला ने थाने जाकर वह खबर दिखाई तो उसे पुलिस ने डांट कर भगा दिया था। अब चार साल बाद एसटीएफ ने उसी लाश को रचना का बताकर सलमान, उसके मामा शरीफ समेत चार लोगों को गिरफ्तार किया है। उनकी बेटी की हत्या के आरोपितों से साठगांठ कर पुलिस ने वर्ष 2018 में सामूहिक दुष्कर्म और पाक्सो का मुकदमा लिखकर उनके पुत्र को जेल भेज दिया था। पुत्री निशा अधिकारियों के पास न्याय के लिए जाने लगी तो पिछले साल 27 जुलाई को सलमान अपने दोस्त कवि यादव समेत कई अन्य के साथ घर में घुसकर निशा को तमंचा सटाकर धमकाया कि बहन के अपहरण का मुकदमा वापस ले लो, वरना जान से मार दिया जाएगा। रचना की मां ने कहा, दाएशी पुलिस वालों पर हो सख्त कार्रवाई। रचना की हत्या के चार साल बाद भी परिवार के लोग गम में डूबे हैं। मां उमा ने कहा कि चार साल तक इस हत्याकांड को दबाए रखने के दोषी पुलिस वालों पर सख्त कार्रवाई हो। हत्या में शामिल सलमान के परिवार के बाकी लोग भी पकड़े जाएं, तब रचना की आत्मा को शांति मिल सकेगी। हत्याकांड में प्रयुक्त कार बरामद, मुख्य आरोपी के पिता गिरफ्तार। मामला दारागंज कोतवाली क्षेत्र स्थित का है। घर से करीब पांच साल पहले गायब हुई रचना शुक्ला हत्याकांड में प्रयुक्त की गई फॉर्च्यूनर कार बरामद कर ली गई है। साथ ही कार के मालिक व मुख्य आरोपी सलमान के पिता साजिद अली उर्फ लल्लन को सिविल लाइन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पूछताछ जारी है। CO civil lines Sudhir Kumar ने बताया कि रचना शुक्ला हत्याकांड के मुख्य आरोपी सलमान ने हत्या के बाद डेड बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए जिस फॉर्च्यूनर कार का प्रयोग किया था, वह उसके पिता साजिद और लल्लन के नाम रजिस्टर्ड थी, इसलिए वह भी इस प्रकरण में आरोपी था। दूसरी तरफ विवाद की मुख्य वजह रही रचना की स्कूटी अभी तक बरामद नहीं हुई है। साजिद उर्फ लल्लन से पूछताछ चल रही है। बता दें, करीब पांच साल पहले 16 अप्रैल 2016 को दारागंज के वेणी माधव मंदिर गली में रहने वाली रचना शुक्ला 24 गायब हो गई थी। उस वक्त उसकी मां उमा शुक्ला की तहरीर पर दारागंज कोतवाली में मुकदमा अपराध संख्या एक सौ छियानवे दो हजार सोलह व धारा तीन सौ तीन सौ छह आईपीसी के तहत दर्ज हुआ था। उसकी मां उमा शुक्ला ने सलमान पुत्र साजिद अली उर्फ लल्लन निवासी बक्सी खुर्द दारागंज को नामजद किया था। कुछ अज्ञात के खिलाफ भी रिपोर्ट दर्ज कराई थी। दारागंज पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर उसे रद्दी की टोकरी में डाल दी।
उधर बेटी की तलाश में परेशान उमा शुक्ला ने साल 2020 में इलाहाबाद हाईकोर्ट में रिट दायर कर दी। हाईकोर्ट के संज्ञान लेते ही पुलिस अफसरों की बोलती बंद हो गई। आनन फानन में केस रीओपन हो गया और जांच शुरू हो गई। प्रकरण के मुख्य आरोपी सलमान और उसके दोस्त लकी पंडा उर्फ लकी निवासी मीरागली दारागंज को दारागंज कोतवाली के नाग वासुकी मंदिर के पास से पुलिस ने 4 फरवरी 2020 को गिरफ्तार कर मामले का खुलासा किया। स्कूटी को लेकर हुआ विवाद तो रचना ने बना ली थी दूरी पुलिस के अनुसार। पूछताछ में सलमान ने बताया कि रचना से उसके संबंध साल 2015 से थे। 2016 में उसने रचना को एक स्कूटी खरीद कर दी थी। रचना चाहती थी कि स्कूटी का रजिस्ट्रेशन उसके नाम से करवा दिया जाए, जबकि सलमान ने रजिस्ट्रेशन अपने नाम करा रखा था। इस विवाद के चलते सलमान से रचना दूर हो गई। जुदाई के बाद आरोपी सलमान ने रचना की हत्या का मन बना लिया। घर के बेसमेंट में दोस्तों संग रेता गला, मामा की फॉर्च्यूनर से डेड बॉडी लगाई ठिकाने दोस्त लकी से अपनी मंशा बताते हुए सलमान ने रचना को 16 अप्रैल 2016 को बुलाया। सलमान रचना को लेकर अपने घर के बेसमेंट में बने कमरे में ले गया। बेसमेंट में लकी और दोस्त अंजफ पहले से मौजूद थे। दोनों को देख रचना डर गई और भागने लगी। तभी तीनों ने मिलकर उसका गला रेत कर हत्या कर दी। इसके बाद सलमान ने यह जानकारी मामा शरीफ को दी। शरीफ फॉर्च्यूनर गाड़ी लेकर पहुंचा। रचना की बॉडी को लेकर गंगापार के नवाबगंज एरिया जा पहुंचे। वहां बोरे में भरकर डेड बॉडी फेंक दी। बाद में लकी और सलमान पेट्रोल लेकर बाइक से फिर से डेड बॉडी के पास गए और शिनाख्त मिटाने के लिए उसे जला दिया। एसटीएफ ने उस वक्त सलमान, लकी पंडा, मोहम्मद शरीफ और अंजफ को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था।
दारागंज थाना क्षेत्र, दारागंज पुलिस स्टेशन एरिया के वेणी माधव मंदिर, वेनी माधव टेम्पल के बगल गली में रहने वाली रचना शुक्ला संदिग्ध परिस्थितियों में पांच वर्ष पहले 16 अप्रैल को गायब हो गई थी। मां उमा की तहरीर पर सलमान, ममेरे भाई हजफ, मामा शरीफ दोस्त लकी पांडा को पुलिस ने आरोपी मानते हुए गिरफ्तार किया था। एसटीएफ ने इन लोगों से कड़ी ढाई से पूछताछ की तो पता लगा कि सलमान रचना को बख्शी खुर्द इलाके के एक बेसमेंट में ले गया, जहां हजफ और लकी पांडा पहले से मौजूद थे। इन लोगों ने रचना के हाथ पांव बांध दिए और फिर चाकू से गर्दन रेत कर हत्या कर दी। हत्या करने के बाद मामा शरीफ को इन लोगों ने बुलाया, जिसने कार द्वारा शव को ठिकाने लगाने का काम किया।
प्रतापगढ़ में मिली थी लाश। मां उमा और भाई भोला ने सलमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था। कुछ दिन बाद प्रतापगढ़ के हथिगवा में लाश मिली थी। इस पूरी घटनाक्रम का मुख्य आरोपी पांच वर्ष से पुलिस की गिरफ्त से दूर था। सिविल लाइन पुलिस ने आरोपी सलमान के पिता साजिद उर्फ लल्लन को गिरफ्तार किया है। आरोपी के पास से एक लाइसेंसी पिस्टल, बत्तीस बोर, चार जिंदा कारतूस, एक मोबाइल फोन और एक घड़ी बरामद की गई है। शहर के दारागंज मोहल्ले में रचना शुक्ला की हत्या के चार साल बाद हाईकोर्ट की सख्ती पर एसटीएफ ने कत्ल का राजफाश किया, वरना पुलिस ने कातिलों को बचा ही लिया था। रचना की मां उमा शुक्ला ने मीडिया के सामने आकर पुलिस की पोल पट्टी खोल दी। आरोप लगाया कि कातिलों के दबाव पर दुष्कर्म का फर्जी मुकदमा लिखकर उनके बेटे को जेल भेज दिया था। उनकी दूसरी बेटी को भी घर में पीटा गया और धमकी दी गई थी। दो मुकदमा दर्ज होने के बाद भी पुलिस ने आरोपित सलमान को गिरफ्तार नहीं किया था। रचना 2016 में लापता हुई, कर दी गई हत्या। बेणी माधव मंदिर के पास गली में रहने वाली 22 वर्षीय रचना शुक्ला 16 अप्रैल 2016 को लापता हो गई थी। मामले में बख्शी खुर्द मोहल्ले के सलमान पर मुकदमा दर्ज हुआ था। रचना की मां उमा के मुताबिक रचना के लापता होने के बाद अखबारों से पता चला था कि प्रतापगढ़ के हथिगवा में किसी लड़की की लाश मिली है। रचना के भाई भोला शुक्ला ने थाने जाकर वह खबर दिखाई तो उसे पुलिस ने डांट कर भगा दिया था। अब चार साल बाद एसटीएफ ने उसी लाश को रचना का बताकर सलमान, उसके मामा शरीफ समेत चार लोगों को गिरफ्तार किया है। उनकी बेटी की हत्या के आरोपितों से साठगांठ कर पुलिस ने वर्ष 2018 में सामूहिक दुष्कर्म और पाक्सो का मुकदमा लिखकर उनके पुत्र को जेल भेज दिया था। पुत्री निशा अधिकारियों के पास न्याय के लिए जाने लगी तो पिछले साल 27 जुलाई को सलमान अपने दोस्त कवि यादव समेत कई अन्य के साथ घर में घुसकर निशा को तमंचा सटाकर धमकाया कि बहन के अपहरण का मुकदमा वापस ले लो, वरना जान से मार दिया जाएगा। रचना की मां ने कहा, दाएशी पुलिस वालों पर हो सख्त कार्रवाई। रचना की हत्या के चार साल बाद भी परिवार के लोग गम में डूबे हैं। मां उमा ने कहा कि चार साल तक इस हत्याकांड को दबाए रखने के दोषी पुलिस वालों पर सख्त कार्रवाई हो। हत्या में शामिल सलमान के परिवार के बाकी लोग भी पकड़े जाएं।